कंगना रहनौत जो की लगातार अपने विवादित बयानों को लेकर चर्चाओं में रहती है और बॉलेगूट इंडस्ट्री में कंट्रोवर्सी से लेकर वो सुर्खिया बटोरते रहती है आपको बता दे कंगना रहनौत एक ऐसी है जो की लगातार अपनी बातों को बोल कर पीछे नहीं अटती जिहां वो अपनी बाते लोगों के सामने रखते ही रहती है और निडर बेखौफ लोगों को अपने बारे में खुल कर बताती है जिहां आपको बता दे जिस तरीके से व कहीं ना कहीं सुर्खियों में रहती हैं तो आपको बता दे हाल ही में कल यानि की 29 अप्रेल 2019 लोकसबा चुनाव के चौते चरंड का चुनाव था कल जी हाँ कल यानि की चौते चरंड का चुनाव जब मुंबई में हुआ तो वहाँ पर चुनाव देते हुए कंगना रेद नौट ने लोगों से बात करते करते कॉंग्रिस की राज की तुलना ब्रिटिश राज में कर दी जिहां बताया कि हम गुलाम थे और इतना ही नहीं कंगनाय ने वोट डालने के बाद जम कर कॉंग्रिस पर बरसी भी सुने उन्होंने क्या कहा वीडियो में और मुझे लगता है सही मालने में भारत अब आजाद हो रहा है क्योंकि इस से पहले कभी हम ब्रिटिश कभी मुगल कभी इटैलिन गवर्मेंट के ही गुलाम थे तो प्लीज अपना जो स्वराज का जो हक है उसको आजमाईए और यहां पे जरूर आज उसका उप्यों कीजिए और जैहिल